हेलो, आवाज़ आ रही है? वॉइस क्लियर है? बताइएगा मुझे, वॉइस क्लियर है क्या? हेलो, वॉइस क्लियर है? आवाज़ आ रही है? हेलो हेलो, वॉइस क्लियर है? ओके, आवाज़ आ रही है आपको? हेलो स्वाति। <clears throat> तो Full Length TEST 15 को हम देख रहे हैं, जिसकी आपके पास ऑलरेडी पीडीएफ सुबह आ गई थी, <clears throat> तो आप लोगों ने उस टेस्ट को दिया होगा। और सबसे पहले तो ये बताइए आपका क्या एक्सपीरियंस रहा उसको देख के, टेस्ट कैसा था? इजी टू मॉडरेट <clears throat> या मॉडरेट या टफ? टेस्ट कैसा था? टेस्ट कैसा था? मॉडरेट टू टफ और कोई है इजी टू मॉडरेट। ओके, तो सही है, सबके विचार अलग-अलग हैं इस चीज़ में। किसी को मॉडरेट लग रहा है और किसी को इजी टू मॉडरेट लग रहा है। तो जिसको मॉडरेट लग रहा है इसका मतलब उसकी तैयारी थोड़ी कम है, और जिसको इजी लग रहा है उसकी तैयारी थोड़ी ज़्यादा है, यही मान सकते हैं। इजी टू मॉडरेट, ओके, तो अच्छी तैयारी है तो इजी टू मॉडरेट लग रहा होगा। और आपके हिसाब से कट ऑफ क्या होनी चाहिए इसमें? रिटेंशन पावर जी वो तो करनी होगी, इसीलिए टेस्ट इस फॉर्म में लिया गया है कि आप लोग देख लेंगे किस तरीके से वहाँ पे होगा, क्या गलती वहाँ पे हो सकती है, इसको अभी से एनालाइज कर लें। 58 कट ऑफ बताइए आपके हिसाब से कट ऑफ क्या रह सकती है ऐसे पेपर में? कट ऑफ क्या रहनी चाहिए इस Full Length TEST 15 के लिए? कट ऑफ बताइए जल्दी से, फिर शुरू करते हैं इसको।
72। मेरे हिसाब से 80 मार्क्स होने चाहिए। 80 मार्क्स जो ला, इसमें जो 80 मार्क्स ला रहा है उसकी अच्छी तैयारी कह सकते हैं। लगभग 80 मार्क्स इसमें होने चाहिए, मतलब मिनिमम 80 मार्क्स। 60%, ओके। तो मेरे हिसाब से 80 मार्क्स मैं बोल रहा हूँ, 80 मार्क्स होते हैं, अ, 65%। तो चलिए उसके हिसाब से देखते हैं किस तरह का रहा है, कैसे मार्क्स आए हैं आपके। चलिए अब देखते हैं, आंसर्स की तरफ बढ़ते हैं, सही गलत देखते हैं। इसके लिंक को एक बार शेयर कर दीजिएगा जिससे और लोग भी जुड़ जाएं। बहुत देर से 1 बजे से मैसेज आ रहे हैं कि सर कब आएंगे कब आएंगे, लेकिन अभी तक कम लोग आ पाए हैं। आप एक को इसको लिंक को भेज दीजिएगा। चलिए फिर शुरुआत करते हैं TEST 15 की। क्वेश्चन नंबर 1 है आपके सामने। She saw first hand the abject conditions of the working people there. शाम का वेट कर रहे थे, नहीं उसको 10 से 12 में ही देना था केशव। तो बताइए फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर क्या लगाया आप लोगों ने? She saw the first hand the abject conditions of the working people there. क्या लगाया इसका आप लोगों ने? जी इसका आंसर है एट्रोशियस। बहुत ज़्यादा गंदा होता है, छोटा मोटा गंदा नहीं, ओनली डर्टी नहीं, बहुत ज़्यादा गंदा। तो एट्रोशियस यहाँ पे आंसर होगा option 2। Next question, which one of the following is the synonym of word written in capital letter? There was a sliver of light under this door. Sliver का आपको सिनोनिम बताना है। स्लीवर, क्या आंसर लगाया इसका? क्या आंसर लगाया स्लीवर का?
स्प्लिंटर, बिल्कुल इसका अर्थ होता है टुकड़ा। स्लीवर मीन्स एक छोटा सा टुकड़ा लाइट का डोर के पीछे था, तो स्प्लिंटर इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर वन। ठीक है, next question, some measurements were based and based on anecdotal evidence. Anecdotal का मतलब क्या होता है? प्रणाम अर्पित। तो एनेक्डोटल का मतलब क्या होता है? सिनोनिम ही बताना था यहाँ पे आपको। अनट्रस्टवर्दी, जी एनेक्डोटल का मतलब होता है अनट्रस्टवर्दी, जिस पे भरोसा ना किया जा सके। ठीक है, तो ऑप्शन भी ऑड मैन आउट की तरीके से थे, सिंपल बनाने के लिए आप ऑप्शन से भी कर सकते थे। ठीक है, अनट्रस्टवर्दी ऑप्शन नंबर टू यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one of the following is the antonym of the word written in capital letter. आपको एंटोनिम बताना है इस बार, एंटोनिम बताना है आपको। केयरलेसली, अटेंटिवली, थोरोली या fastly. Good afternoon Ayush, good afternoon, good afternoon to all of you and best of luck for this test and main UPSC EPFO exam. Good afternoon Romi, हो होप आप सभी का अच्छा जाए पेपर और आपको ऐसा लगे कि आप नेक्स्ट Full Length TEST दे रहे हैं, कुछ भी डिफरेंस आपको ना लगे। यही होप रहेगी कि सब कुछ आपका पड़ा हुआ हो। मेटिकुलसली, ओके आयुष, तो स्वाति मान के तो चलना पड़ेगा ना। नहीं स्मॉल नहीं है वहाँ, उसका मतलब यही होता है जी। गुड आफ्टरनून। तो मेटिकुलसली का मतलब क्या होता है? मेटिकुलसली का मतलब होता है केयरलेसली, और यहाँ पे आपको एंटोनिम बताना है तो आंसर होगा अटेंटिवली, नहीं सॉरी केयरफुली होता है, तो यहाँ पे आंसर होगा केयरलेसली, ऑप्शन नंबर वन।
फोर्थ का ऑप्शन नंबर वन आंसर होगा केयरलेसली, ठीक है। Next question, question number five, बिल्कुल केयरलेसली वहां पे आंसर है। क्वेश्चन नंबर फाइव पे आ जाइए। Good afternoon, good afternoon. Class over कैसे चल तो रही है क्लास, कोई प्रॉब्लम आ रही है क्लास में? ऑनलाइन है, कुछ प्रॉब्लम आ रही है? नेट, नेट कनेक्शन में कुछ प्रॉब्लम आ रही है? सब कुछ दिख तो रहा है, सही तो है बिल्कुल। जीत आपका भी नाम लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है किसी का नाम लेने में। अच्छा वीडियो अटक गई थी, ओके, इसीलिए सब लोग चले गए। वही मैं सोचूं कि लोग कम कैसे हो गए। तो क्या आंसर है यहाँ पे? अलर्ट। ओके, अभी तो फाइन है, अभी तो दिख रहा है आपको, सब क्लियर है, अभी तो कोई प्रॉब्लम नहीं है ना। तो she was becoming quite blase. Blase का मतलब क्या होता है? उदासीन, उदास, ठीक है। तो अभी सब ठीक है ना, सब दिख रहा है आपको। तो ब्लेस का मतलब होता है उदासीन, जिसको कोई फर्क ही नहीं पड़ता, इनडिफरेंट, ठीक है। तो उसका एंटोनिम क्या होगा? अलर्ट। तो ऑप्शन थ्री अलर्ट, अलर्ट इसका आंसर है। Next question six, sixth question है आपके सामने। Which one of the following is antonym of the word written in capital letter in the sentence? आपको एंटोनिम बताना है ड्यूरेस का। ड्यूरेस का एंटोनिम बताना है आपको। ओके, ओके है ना सब, तो बताइए ड्यूरेस, ड्यूरेस का आंसर क्या होगा? ड्यूरेस का मतलब होता है बंद करना, कंफाइनमेंट, किसी को बांधना। तो इसका आंसर होगा release, option number one, option number one release.
प्रणाम अमित। तो देखिए कौन से क्वेश्चन आपके सही हैं कौन से गलत हैं, उसको टिक मार्क करते जाइएगा और अपने नंबर भी नोट करते जाइएगा, जिससे लास्ट में नंबर आप बता सकें, क्योंकि टेस्ट आप ऑलरेडी दे चुके हैं इसलिए आसान रहेगा। जस्ट आपका सही है या गलत बस यही मार्क करना है। और आवाज़ में कोई दिक्कत आए तो बता दीजिएगा। आवाज़ कैसी आ रही है, सही आ रही है ना? आपको एरर बताना है। Although he achieved great success but he could not win fame. उसको ग्रेट सक्सेस मिली लेकिन वो फेम नहीं जीत सका। खनक आ रही है, वेरी गुड। तो क्या आंसर होगा सेवन का? बट ऑप्शन नंबर टू, यहाँ पे बट नहीं आना चाहिए, ऑल्दो है तो बट की जगह नहीं है। Although he achieved great success he could not win fame, ठीक है, बट को रिमूव करना है बिल्कुल, बट बट नहीं आएगा, ठीक है। Next question, no other hill station is as beautiful as Darjeeling with its scenic beauties. Although के साथ येट नहीं भी आएगा तो चलेगा, लेकिन बट उस वहां पे रिडंडेंट है, उसका रिपीटेशन हो रहा है, उसकी जरूरत नहीं है वहां पे। एट्थ का तो आप सभी का सही है। सिनिक ब्यूटीज की जगह क्या होना चाहिए? सिनिक ब्यूटी होना चाहिए, ठीक है, बिल्कुल ब्यूटी होना चाहिए, ब्यूटीज नहीं होना चाहिए। आप सभी का सही है, सभी को एक इक्लेयर्स मेरी तरफ से जिस जिसका सही है। Next question, hardly as I stepped out of my house when I saw some policeman coming towards my house. तो क्या आंसर होगा नाइन्थ का?
बिल्कुल सही, यहाँ भी आप सभी का आंसर सही है। हार्डली के बाद क्या आता है? Hardly had, hardly had I stepped out of my house, ये होना चाहिए। तो ऑप्शन नंबर वन करेक्ट है। नेक्स्ट देखते हैं ten, which one of the following words can be used as a substitute for the phrase a proficient public speaker. Hello Ayesha, very welcome, very warm welcome. तो बिल्कुल वहाँ पे एज हटाना था, हेड आना चाहिए था उसकी जगह। तो टेंथ क्वेश्चन में बताइए क्या होता है अ प्रोफिशिएंट पब्लिक स्पीकर। बिल्कुल सही, ओरेटर, वक्ता, ठीक है। नरेटर कौन होता है? सिर्फ नरेट करने वाला। क्यूरेटर तो पिच वाला होता है, और आर्बिट्रेटर मीन्स पंच। तो यहाँ पे क्या आंसर होगा? ओरेटर, ठीक है। Next question, detailed plan of a journey, detailed plan of a journey. Eleven, travel kit, travel log, travelogue, schedule या इटिनरी, इटिनरेरी। तो क्या होगा इलेवेंथ का? बिल्कुल सही, itinerary, option number four. Detailed plan of journey को इटिनरेरी बोलते हैं। नहीं, यही होता है, आप देख लीजिएगा, detailed plan of journey. Next question है, victim could not pick up her attacker from the photos, pick out her attacker, pick at her attacker या pick on her attacker. Internet कम चल रहा है आपके यहाँ यूसुफ। तो क्या आंसर होगा ट्वेल्थ क्वेश्चन? पिक आउट, बिल्कुल सही, option number two, pick out मतलब किसी को आइडेंटिफाई करना, किसी को छांट के निकाल लेना। The victim could not pick out her attacker from the photos, ठीक है, कुड नॉट पिक आउट, बिल्कुल सही। Next question, they are waiting the result of the vote before taking a final decision. Waiting के साथ क्या आएगा?
किसी चीज़ का वेट करते हैं उसके लिए क्या आएगा? वेटिंग ऑन, बिल्कुल सही। किसी चीज़ का वेट करते हैं उसके लिए भी वेटिंग ऑन। जो वेटर होता है होटल में उसके लिए भी वेटर, वेट, वो वेट करेगा तो उसको भी वेट ऑन बोला जाएगा। कोई शॉप में कोई सेल करेगा, ठीक है, तो सेल करने के लिए भी वेट ऑन आएगा। तो इन तीनों कंडीशन में वेट ऑन आता है, ठीक है। They were waiting on for final result, ठीक है, waiting on. Next question, my father at first refuse to let me continue study but he came dash in the end. Last में he came on, he came over, he came round, he came out. बिल्कुल आप सभी का सही है। सुधांशु सर ने इसको करवाया था क्लास में और जिन्होंने उनकी क्लास ली है उनका बिल्कुल सही होगा ये, क्योंकि उन्होंने बताया था कि आदमी पहले मना करता है, फिर हाँ करता है, फिर मान जाता है। तो इसको राउंड से आप रिलेट कीजिए। तो क्या आंसर है यहाँ पे? At last he came round, means last में वो मान गए। Hello Shikha, very warm welcome. तो fifteenth question, come round, come round means मान जाना, एग्री हो जाना। He is dash an administrative career, he is cut out, he is cut down, he is cut out for या he is cut up an administrative career. Okay, Srinagar जाइए तो वहाँ नेट अच्छा मिलेगा आपको। कट आउट फॉर, बिल्कुल सही। कट आउट फॉर का मतलब क्या होता है? सूटेबल होना, ठीक है, सूटेबल होना। तो he is cut out for an administrative career, वो एडमिनिस्ट्रेटिव कैरियर के लिए सूटेबल है, ठीक है। तो इस तरह का आपको मिलेगा तो क्या लगाना है? Cut out for. Next question, I have done dash him because of his dishonesty. क्या आंसर होगा 16 का?
I have done with him, done with him means मेरा उससे अब कोई वास्ता नहीं, मेरा हो गया उसके साथ। जैसे हिंदी में बोलते हैं ना, मेरा हो गया उसके साथ। तो I have done with him because of his dishonesty, उसकी बेईमानी की वजह से मेरा अब उससे कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। तो आंसर क्या होगा? With. Next question, he proved to be a broken reed with, sorry when his friend asked for support. Ji, done with him means मेरा हो गया, अब मुझे कोई लेना देना नहीं है उससे, इस तरीके के सेंस में है। तो he prove to be a broken reed, broken reed का मतलब क्या होता है? बिल्कुल सही आप सभी का। सपोर्ट दैट फेल्ड, एक ऐसा सपोर्ट जो फेल हो गया, ठीक है, वो होता है broken reed. Next question, Neeta called me names, बिल्कुल इस तरह से आप याद रख सकते हो। तो Neeta called me names so she was severely punished by the teacher. Called me names का मतलब क्या होता है? डांटना, अब्यूज करना, to cut a sorry figure या फिर out of elements. Neeta called me names means Neeta ने मुझे अब्यूज किया, मुझे गाली दी, ठीक है, इसलिए उसको टीचर ने डांटा, तो टू अब्यूज, ठीक है। Next question, none can ruin me, मुझे कोई बर्बाद नहीं कर सकता। क्या आंसर है नाइनटीन्थ का? None can ruin me. Deepali ने पिछली बार एक्सपेरिमेंट किया था, इस बार मत करना आप वो एक्सपेरिमेंट। तो 19 क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? कैन दे, कैन दे, क्या वो कर सकते हैं, ठीक है। Next question, she seldom weeps. <clears throat> जी वेरी गुड। तो पिक्सल सही नहीं आ रहे, पिक्सल इंक्रीज कर लीजिए अर्पित, क्योंकि और तो कोई दिक्कत मुझे दिख नहीं रही है। इस पिक्सल आप इंक्रीज कर लीजिए।
यूसुफ, इसमें एक्सप्लेनेशन आप बोल रहे हैं कैन है सेंटेंस में और नेगेटिव है, तो नेगेटिव अगर क्वेश्चन है तो क्वेश्चन टैग पॉजिटिव आएगा, सिंपल सी बात है। और कैन है तो कैन आएगा ही। She seldom weeps, she seldom weeps, answer है ऑप्शन नंबर 2 डज शी। यहाँ भी वही है, नेगेटिव है क्वेश्चन में तो पॉजिटिव क्वेश्चन टैग आएगा। शी सेल्डम वीप्स, वो कभी भी रोती नहीं है, मतलब बहुत मुश्किल से रोती है, तो डज शी, क्या वो रोती है। कल्याणी, शाम को Strategy की क्लास है, Strategy Motivation। बिल्कुल सेल्डम जो है वो नेगेटिव सेंस में होता है। तो तीन कठिया सिस्टम कौन से पीजेंट मूवमेंट से रिलेटेड है? वेलकम यूसुफ। ओके, गलत जो भी हो उनको लिखते चलिएगा जी। Motivation की क्लास की बहुत डिमांड चल रही है बहुत टाइम से, तो आज शाम को आएगी वो। चंपारण सत्याग्रह, ठीक है, तीन कठिया सिस्टम से रिलेटेड कौन सा है? चंपारण सत्याग्रह, ठीक है, बाद में इसको बंद कर दिया गया ड्यू टू चंपारण सत्याग्रह। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको मैच करना है। चंपा, चंपा नहीं, चंपारण सत्याग्रह। नेक्स्ट क्वेश्चन है <clears throat> वहाबी मूवमेंट, राधा स्वामी मूवमेंट, धर्म सभा, मैच करना है आपको। 213, बिल्कुल सही, 213 ऑप्शन नंबर 1, 213 ऑप्शन नंबर 1, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, <clears throat> इनमें से कौन सा सबसे पहले हुआ? कौन सा सबसे पहले हुआ? अहमदिया, सत्यशोधक, सेल्फ रेस्पेक्ट या जस्टिस पार्टी? सबसे पहले कौन सा हुआ? <clears throat> Satyashodhak option number two. Ahmadiyya 1889, Satyashodhak 1873, self respect और जस्टिस पार्टी ये दोनों 1900 के बाद के हैं, ठीक है। तो सत्यशोधक मूवमेंट सबसे पहले हुआ, option number two. Next question, England's, England's debt to India किसने लिखी है? England, England's debt to India, ये मैंने जो आपको बुक्स एंड ऑथर्स की पीडीएफ दी थी उसमें भी है, तो आपने अगर उसको पढ़ा है तो बिल्कुल आनी चाहिए आपको। Lala Lajpat Rai, option number four. Next question, Samaj Samta Sangh, Samaj Samta Sangh 1927 में, ओके कंफ्यूज हो गए तो ध्यान रखिए आगे से। समाज समता संघ 1972 में किसने एस्टेब्लिश किया? Samaj Samta Sangh, option number four B R Ambedkar, ठीक है। समाज समता संघ किसने एस्टेब्लिश किया? B R Ambedkar. प्रणाम हितेश। तो यहाँ पे आंसर है B R Ambedkar. Next question, from Plassey to partition, इसको तो कई लोग पढ़ते भी हैं, तो फ्रॉम प्लासी टू पार्टीशन किसने लिखी है? प्रणाम कुशकांत। तो सारे ही आंसर यहाँ लगा दिए हैं आप लोगों ने। फ्रॉम प्लासी टू पार्टीशन, ये भी जो बुक्स एंड ऑथर्स का मैंने आपको दिया था उसमें है, और इसका आंसर है शेखर बंदोपाध्याय, ठीक है, ऑप्शन नंबर थ्री शेखर बंदोपाध्याय जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा जो है वो एक मैन मेड फेमाइन कहा जाता है? बिल्कुल प्रतीक ग्रुप में है पीडीएफ, बुक्स एंड ऑथर्स की पीडीएफ ग्रुप में है। जितने भी मेरे लेक्चर्स हैं सबकी पीडीएफ आपको ग्रुप में मिल जाएगी।
और भी बहुत सारी पीडीएफ हैं, करीब 700 पीडीएफ है वहाँ पे, सारी आपको मिल जाएंगी। तो कौन सा जो फेमाइन है वो मैन मेड फेमाइन कहा जाता है? बिल्कुल कल्याणी नेगेटिव मार्किंग है वहाँ पे। और इसका आंसर है बंगाल फेमाइन 1943, ये कहा जाता है मैन मेड फेमाइन, ठीक है। चेतन ग्रुप का नाम है Sumit UPSC EPFO, Sumit UPSC EPFO। Dainik Basumati newspaper 1880 में किसके द्वारा स्टार्ट किया गया? दैनिक बासुमती, ये भी जो मैंने आपको न्यूज़पेपर्स और जर्नल्स का जो पीडीएफ दिया है, जो मेरा लेक्चर है न्यूज़पेपर जर्नल का, उसमें लिखा हुआ है, ठीक है। दीपा ग्रुप का नाम है Sumit UPSC EPFO, S U M I T U P S C E P F O. तो क्या आंसर है यहाँ पे? उपेंद्र नाथ मुखोपाध्याय, ठीक है। दैनिक बासुमती इज उपेंद्र नाथ मुखोपाध्याय, ठीक है। Next question, famous book Freedom at Midnight, Freedom at Midnight. Chat, chat अभी चैट में पिन नहीं कर सकता हूं मैं, कमेंट में मैं उसको डाल दूंगा, कमेंट बॉक्स में मिल जाएगी आपको। तो क्या आंसर है इसका? Dominic Capere and Larry Collins, option number one, option number one. जी सेशन को लाइक कर दीजिए सब लोग, हितेश जी की बात सुन लीजिए। Next question, Deccan Education Society, Deccan Education Society 1884 में, 1884 में किसके द्वारा पब्लिश की गई? डेक्कन एजुकेशन सोसाइटी, क्या आंसर है इसका? M G Ranade, option number one, ठीक है। और भी दो लोग थे इसमें, वीपी चिपदोनकर और जी जी अगरकर, लेकिन यहाँ पे ओनली एम जी रानाडे है ऑप्शंस में, ठीक है। बिल्कुल रानाडे, आगरकर और चिपदोनकर, ये लोग थे तीन। M G Ranade, Deccan Education Society, सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन स्वराज पार्टी के बारे में, ठीक है। स्वराज पार्टी के बारे में देखिए, it was form due to disagreement over legislative council entry. विधानसभाओं में एंट्री के लिए, एंट्री के प्रश्न पे बनी थी। मोतीलाल नेहरू उसके प्रेसिडेंट थे और it separated from Indian National Congress in 1924। Very good Rakhi, अभी पांच क्वेश्चन और हैं History के, तो सही हो आपके तो बहुत अच्छी बात है। स्वराज पार्टी के लिए आपको बताना है, इसका आंसर है option number one, one only, ठीक है, वन ओनली, सिर्फ फर्स्ट सही है, बाकी ना ही मोतीलाल नेहरू उसके प्रेसिडेंट थे और ना ही ये 1924 में अलग हुई थी, ठीक है। Next question, who among the following gave the safety valve theory for Indian National Congress? नज़र भी लग जाती है, नज़र का ध्यान रखिए, इसीलिए मैंने कहा अभी पांच क्वेश्चन बाकी हैं, थोड़ा बाद में बोलिएगा। प्रेसिडेंट ये नहीं थे जो इनके साथ दूसरे अलग हुए थे, कमेंट इसमें चैट बॉक्स में नाम लिख के बताइएगा, वो थे प्रेसिडेंट। जो दो लोग अलग हुए थे वो दूसरे प्रेसिडेंट थे और ये नीचे वाली पोस्ट पे थे। तो सेफ्टी वाल्व थ्योरी किसने दी? Lala Lajpat Rai, option number B, Lala Lajpat Rai. देखिए सी आर दास जो थे वो प्रेसिडेंट थे, ना कि मोतीलाल नेहरू। चितरंजन दास, बिल्कुल। तो लाला लाजपत राय ने दी थी safety valve theory. Next question, Indian National Social Conference 1887 में किसके द्वारा स्थापित की गई? Indian National Social Conference, तो सही है आप सभी लोगों का, एम जी रानाडे और रघुनाथ राव, एम जी रानाडे और Raghunath Rao. Next question, Som Prakash Bengali political paper published in 1858 by. Som Prakash जो बंगाली पॉलिटिकल पेपर है उसको 1858 में, बिल्कुल वड़ा पाव खाए मैंने, बहुत खाए, अभी खाया थोड़ी देर पहले। बिल्कुल कांग्रेस का रिलीजियस पार्ट था ये। तो सोम प्रकाश, सोम प्रकाश किसका था? जी बिल्कुल वड़ा पाव यहाँ के फेमस हैं। तो ईश्वर चंद्र विद्यासागर जी ने सोम प्रकाश पब्लिश किया था, ठीक है। मैंने जो आपको पीडीएफ दी है उसमें भी द्वारकानाथ मैंने लिखा है, वो गलत है, ठीक है, वो ध्यान रखिए। और ईश्वर चंद्र विद्यासागर है, इसीलिए क्वेश्चन मैंने इंक्लूड किया है कि सोम प्रकाश का आप ध्यान रखिए। ईश्वर चंद्र विद्यासागर, सोम प्रकाश और सत्यार्थ प्रकाश दयानंद सरस्वती और सत्य प्रकाश किसका है बताइएगा चैट बॉक्स में, तीनों अलग अलग हैं, सोम प्रकाश, सत्य प्रकाश, सत्यार्थ प्रकाश। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत श्रमजीवी 1870 में फर्स्ट इंडियन जर्नल किसके द्वारा पब्लिश किया गया? हेलो श्रुति, बिल्कुल सही। तो सोम प्रकाश, सत्य प्रकाश, सत्यार्थ प्रकाश तीनों अलग हैं। सत्यार्थ प्रकाश दयानंद सरस्वती, उनकी मैगजीन आती थी। हेलो रोमी, तो क्या आंसर है यहाँ पे? Sasipada Banerjee, option number 1, Sasipada Banerjee, Bharat Shramjeevi first Indian journal, first Indian labour class journal, ठीक है, शशिपदा बनर्जी। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब History खत्म हो गई है, अब History का बता सकते हैं, कोई बात नहीं, पसंद आएगा धीरे धीरे अपने आप लाइक करते रहेंगे लोग, आप टेस्ट पे ध्यान दीजिए। तो प्रियम्बल का असर कहाँ कहाँ है, मतलब प्रियम्बल किस किस से ली गई है? यूएसए, फ्रांस, ऑस्ट्रेलिया।
USA, France, Australia. History में गलत हो रहे हैं तो ध्यान रखिए। यहाँ पे आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर फोर, तीनों का ही असर है, लिया गया है यूएसए से और ऑस्ट्रेलिया की लैंग्वेज है और फ्रांस के भी वर्ड्स इंक्लूड किए गए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर है ऑल, ऑल यहाँ पे आंसर है, बिल्कुल फ्रेंच से भी शब्द लिए गए हैं, तो आंसर है all. Next question, the emoluments, allowances, privileges and so on of governor can be altered by. Governor के एमोलमेंट्स, अलाउंस, प्रिविलेजेस जो हैं वो कैसे अल्टर किए जा सकते हैं? Simple majority, special majority, special majority and ratified by half of the state legislature और normal legislative process that does not require constitutional amendment. Rakhi ji ये लिखा हुआ है ये कि जो गवर्नर होता है उसके जो अलाउंसेज होते हैं, प्रिविलेजेस होते हैं, उनको कैसे बदला जा सकता है? एक संविधान संशोधन बिल सिंपल मेजोरिटी से या फिर स्पेशल मेजोरिटी से या फिर लेजिस्लेटिव प्रोसेस की ज़रूरत ही नहीं है। तो इसका आंसर है सिंपल मेजोरिटी। बिल्कुल आंसर का पीडीएफ आपको मिल जाएगा। तो इसका आंसर है सिंपल मेजोरिटी, ठीक है, option number one. Next question thirty eight, when the offices of both speaker and deputy speaker falls vacant, जब ये दोनों वैकेंट हो जाते हैं। रोमी जी पिक्सल इंक्रीज कीजिए, टू फोर्टी पे देखिए, टू फोर्टी पे सही दिखेगा, शायद वन फोर्टी फोर होगा आपके, और थ्री सिक्सटी पे तो एकदम क्लियर हो जाएगा। थ्री टू फोर्टी पे भी सही दिख रहा है। थर्टी एट का आंसर क्या है? थ्री सिक्सटी पर क्लियर है एकदम। देखिए आंसर है यहाँ पे ऑप्शन नंबर थ्री, प्रेसिडेंट जो है वो अपॉइंट करता है any member of Lok Sabha as speaker, option number three, ठीक है। Next question, E R O N E T क्या है?
जी। तो E R O N E T, E R O net क्या होता है? Web based system for online education. जी पिक्सल इंक्रीज करेंगे तो दिखेगा आपको सही। तो क्या है E R O net? Web based system for online education, online platform for good governance in rural areas, या फिर web based system for electoral officials. क्या आंसर है यहाँ पे? Web based system for <clears throat> electoral officials which automates electoral roll management. बिल्कुल लूसेंट आप कर सकते हैं कंप्यूटर से। ओके, 38 को मैं चेक कर लूंगा, आप 39 का आंसर दीजिए। Web based system for electoral officials, ठीक है, web based system for electoral officials. Senior most वैसे एब्सेंट के केस में होता है, सीनियर मोस्ट एब्सेंट के केस में होता है। तो जो कॉन्स्टिट्यूशनल एडवाइजर है कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली के, वो कौन थे? B N Rao, B N Rao, option number 1। जी next question, which account is included in the composition of balance of payment? Balance of payment में कौन से अकाउंट जो हैं वो इंक्लूड किए जाते हैं? करंट अकाउंट, कैपिटल अकाउंट, दोनों या कोई नहीं? तो यहाँ पे दोनों इंक्लूड किए जाते हैं, ऑप्शन सी करेक्ट है, दोनों ही इंक्लूड किए जाते हैं। ओके, काउंट करते चलिए सब अपने मार्क्स। जिनके पिछली बार अच्छे मार्क्स थे वो भी स्लाइड में आएगा। सिर्फ दो ही लोग हैं जो कट ऑफ क्लियर कर पा रहे हैं पिछली बार, तीन लोग सिर्फ। तो पिछली बार छः लोग थे, इस बार सिर्फ तीन रह गए। तो ध्यान, पेपर किसी भी तरह का आ सकता है। 13, 14, 15, 15 full length test आपके हो चुके हैं और 15 में से किसी भी तरह का आ सकता है।
तो लिक्विडिटी ट्रैप जो कंडीशन होती है, आंसर है ऑप्शन नंबर वन। सेकंड और थर्ड जो ऑप्शन है वो उल्टे हैं। देखिए लिक्विडिटी ट्रैप क्या होता है कि इंटरेस्ट रेट बहुत ही कम है फिर भी सेविंग रेट बहुत हाई है, उस वजह से जो मॉनेटरी पॉलिसी है वो इनफेक्टिव हो जाती है, ठीक है। तो लोग सेविंग ही इतनी कर रहे हैं, लोग सेविंग ही इतनी कर रहे हैं कि इंटरेस्ट रेट कम करने का कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है, इसीलिए आपकी जो मॉनेटरी पॉलिसी है बिल्कुल सही, अ, श्रुति जो बोल रही हैं, सेविंग्स हाई होती हैं और इंटरेस्ट रेट लो होती है, इसलिए ऑप्शन नंबर वन ही वहाँ पे सिर्फ आंसर होगा, सेकंड और थर्ड उल्टे हैं, ठीक है। फोर्टी थ्री क्वेश्चन देखिए जी, बिल्कुल ट्रिक है वहाँ पे, तो समझिए इसको। उल्टा है अर्पित वहाँ पे, सर सेविंग हाई होनी चाहिए तभी तो मॉनेटरी पॉलिसी इनफेक्टिव होगी। तो एजेंसी फंक्शन क्या है कमर्शियल बैंक का? नो प्रॉब्लम राखी जी, जिसका भी नहीं हो पाएगा वो बाद में कमेंट सेक्शन में बता देगा, मुझे कोई दिक्कत नहीं है उसमें। एक्ट एज ट्रस्टी, बिल्कुल सही, act as trustee. Next question है, which is the determining factor for investment? कौन सा जो है वो एक डिटरमाइनिंग फैक्टर है इन्वेस्टमेंट के लिए? तो मार्जिनल एफिशिएंसी भी है और इंटरेस्ट रेट भी है, दोनों ही डिटरमाइनिंग फैक्टर हैं इन्वेस्टमेंट के लिए, बोथ, ठीक है। Next question, the idea of justice, the idea of justice किसने लिखी है? द आइडिया ऑफ जस्टिस आप सभी के चाचा अमर्त्य सेन चाचा ने लिखी है, option number two. Next question, which of the following perspective considers IR system as consisting of three actors?
तो कौन सा पर्सपेक्टिव है जो कंसीडर करता है कि जो आईआर है वो तीन एक्टर से बना हुआ एक सिस्टम है जिसमें मैनेजमेंट आती है, वर्कर आते हैं और उनकी ऑर्गेनाइजेशन और गवर्नमेंट एजेंसीज आती हैं। यूनिटरी, प्लूरलिस्टिक, रेडिकल या सिस्टम्स मॉडल। आंसर है सिस्टम्स मॉडल, ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल सही, डनलप के द्वारा गया, डनलप के द्वारा दिया गया systems model. Next question, which of the following subject comes under the concurrent list? तो कौन सा जो है वो कंकरेंट लिस्ट में आता है? Trade union, option number three, trade union ये आता है कंकरेंट लिस्ट में, ट्रेड यूनियन इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है 48, किस सिद्धांत के अनुसार रेस्ट, कौन सी जो थ्योरी ऑफ वेजेस है वो इस बात पे डिपेंड करती है, rest on assumption of a perfectly competitive market and profit maximisation motive of employers. कौन सी थ्योरी है जो ये बिलीव करती है कि परफेक्टली कॉम्पिटिटिव मार्केट रहेगा हमेशा और प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन मोटिव रहेगा एम्प्लॉयर्स का? आंसर सभी का गलत है ये, इसका आंसर है मार्जिनल प्रोडक्टिविटी। ठीक है, marginal productivity theory, marginal productivity theory इस पे लाई है कि कॉम्पिटिटिव रहेगा हमेशा, बिल्कुल ऑप्शन नंबर फोर आंसर था वहां पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा ट्रेड यूनियन का कैरेक्टरिस्टिक नहीं है? ट्रेड यूनियन का कैरेक्टरिस्टिक नहीं है। Individual action, option number two, individual action ये नहीं है, बाकी सभी हैं, कॉमन गोल रहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्केरसिटी कॉन्शियसनेस की थ्योरी किसने दी है?
स्केरसिटी कॉन्शियसनेस, ये सभी का सही है, मैंने आपको पढ़ाया भी हुआ है कौन सी थ्योरी किसने दी एक छोटे से वीडियो में 10 मिनट के, तो उसमें भी आपको सब याद हो जाएगा और उसकी पीडीएफ भी अवेलेबल है। तो हेलो सरफराज, तो आंसर क्या है यहाँ पे? Perlman, option number 4। Next question है, expenditure on labour welfare is an investment. कौन सी थ्योरी ये मानती है कि जो लेबर वेलफेयर पे एक्सपेंडिचर कर रहे हो, किसका पीडीएफ नहीं है? सबका पीडीएफ अवेलेबल है, बुक की पीडीएफ भी मिल जाएगी। आईआर डालिए आईआर, तो उससे आपको पियाली घोष की पीडीएफ भी मिल जाएगी। तो कौन सी थ्योरी कहती है कि एक्सपेंडिचर जो है वो एक इन्वेस्टमेंट है जो एफिशिएंसी को बढ़ाएगा? यूटिलिटेरियन अप्रोच, ठीक है, option number 2 utilitarian. Next question है 52, कौन सी थ्योरी जो है वो ह्यूमैनिटेरियन अप्रोच को फॉलो करती है? बिल्कुल टेलीग्राम पे सारी पीडीएफ अवेलेबल है, नेमिंग गलत नहीं है, वो सर्च नहीं करता है, सर्च में दिक्कत आती है टेलीग्राम पे। तो क्या आंसर है? फिलेंथ्रोपिक थ्योरी, ठीक है, philanthropic. Next question, recognition of trade union किसके प्रोविजन से किया जाता है? रिकॉग्निशन ऑफ ट्रेड यूनियन, ये भी एक ट्रिकी क्वेश्चन है, ध्यान रखिए। यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नहीं है, रिकॉग्निशन है। तो रिकॉग्निशन जो किया जाता है वो कोड ऑफ डिसिप्लिन से किया जाता है, ना कि ट्रेड यूनियन एक्ट 1926 से।
Code of code of discipline से किया जाता है रिकॉग्निशन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सॉरी, डीपीएसपी का कौन सा जो आर्टिकल है, डीपीएसपी का कौन सा आर्टिकल है जो equitable distribution of material resources, equitable distribution of material resources of community, 54, 54 का है 39, 39 ऑप्शन नंबर 3, ठीक है। इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन या कंसंट्रेशन ऑफ वेल्थ एक जगह ना हो, 39 ऑप्शन सी। फंडामेंटल राइट कौन सा इनमें से नहीं है? इनमें से कौन सा एक फंडामेंटल राइट नहीं है? किसी ऑफ किसी एसोसिएशन को ज्वाइन करना, कट करना, या फिर नहीं ज्वाइन करना, या फिर टू ऑब्टेन रिकॉग्निशन। क्या आंसर है यहाँ पे? ऑप्शन नंबर 3, किसी एसोसिएशन को ज्वाइन करना या ना करना ये सब आपके मूल अधिकार हैं, लेकिन रिकॉग्निशन एक मूल अधिकार नहीं है, ठीक है, option number 3। Next question, wages fund theory of wages किसके द्वारा दी गई है? Wages fund theory 56, wages fund theory, J S Mill, option number 4। Next question, which of the following previous act is not covered under any of the 4 new labour code? कौन सा कोड जो है वो नए कोड्स में नहीं है, कौन सा पुराना एक्ट? अप्रेंटिस एक्ट, ठीक है, अप्रेंटिस एक्ट नहीं है, सभी को पता है, अप्रेंटिस एक्ट इसका आंसर है। Next question, minimum number of employees for employees compensation act. Employees compensation act के लिए कितने मिनिमम नंबर ऑफ एम्प्लॉय होना रिक्वायरमेंट है? एम्प्लॉइज, नमस्कार भानु मोहित जी, नमस्कार नमस्कार। तो एम्प्लॉइज कंपनसेशन एक्ट के लिए, एम्प्लॉइज कंपनसेशन एक्ट के लिए ऐसी कोई कंडीशन नहीं है, क्योंकि ध्यान रखिए ये लगता है जहां पे ईएसआई नहीं लगता है वहां पे। तो अगर ईएसआई के लिए ही कंडीशन 10 है तो इसके लिए कैसे हो सकती है, ठीक है। तो ये वहाँ लगता है जहाँ कुछ नहीं होता, तो यहाँ पे ऐसी कोई कंडीशन नहीं है, ठीक है। ध्यान रखिए जहाँ ईएसआई नहीं लगता है वहाँ ये लगता है। नमस्कार तपन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, नमस्कार नमस्कार हरी, आपका नमस्कार ले लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बार बार मत लिखिए, बार बार लिखने की ज़रूरत नहीं है, और लोगों को आंसर करने दीजिए। Unfair labour practices, good afternoon Rajat. तो अनफेयर लेबर प्रैक्टिसेस किस में आता है? शेड्यूल 2 में आता है, ठीक है, शेड्यूल 2। नेक्स्ट क्वेश्चन है fixed term employment. Fixed term employment के लिए क्या सही नहीं है? क्या सही नहीं है?
उसको सारे स्टेचुटरी बेनिफिट मिलने चाहिए जो परमानेंट वर्कर को मिलते हैं। वो एबल होना चाहिए, available for gratuity under the contract for a period 1 year या फिर for every completed year gratuity मिलनी चाहिए 10 दिन के हिसाब से। तो क्या आंसर है इसका? ऑप्शन नंबर 3, क्योंकि 10 दिन की नहीं 15 दिन की दी जाती है। ठीक है, तो आंसर है ऑप्शन नंबर 3, बिल्कुल सही। तो देखिए Full Length Test 14 में जो लोग कट ऑफ से 85 मार्क्स से ऊपर थे वो 3 ही लोग हैं, रिजवान खान, अमित आनंद और शिखा वर्मा। ये नाम पिछली बार 6 लोग थे यहाँ पे, इस बार 3 लोग हो गए हैं और 2 ही लोग कंसिस्टेंट हैं, रिजवान और शिखा। आर्यन कुमार भी नहीं है, शिबानी साहू भी नहीं है, सौरभ, दीपाली कोई नहीं है। तो ध्यान दीजिए, आगे से पढ़ना है, ठीक है। और इन तीनों के लिए तालियां, बहुत शुभकामनाएं। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 61। ओके अमित, आप फर्स्ट टाइम आए थे फिर भी आपका नाम है, वेरी गुड। तो 61 क्वेश्चन, लॉर्ड बीवरेज, ये तो गलत बात है, अगर किसी मतलब मेरे आंसर देने के बाद आंसर देते हैं तो गलत है। वैसे मुझे नहीं लगता कोई ऐसा करेगा, और करेगा तो आप खुद के साथ ही धोखा कर रहे हैं, किसी और के साथ नहीं कर रहे, तो नहीं करना है ऐसा बिल्कुल। तो इनमें से कौन सा जो है वो लॉर्ड बेवरेज से संबंधित है? आईआर एक्सप्लेन्स द रिलेशनशिप, बिल्कुल 2017 में भी आया था लेकिन अलग तरीके से आया था। वन डिजीज, इग्नोरेंस, स्क्वालर, इलनेस, इनका वहाँ पे पैटर्न पूछा था आपसे, और यहाँ पे पूछा है कौन सा संबंधित है, तो यही संबंधित है कि सोशल सिक्योरिटी जो है 5 जाइंट पर अटैक करती है, वन डिजीज, इग्नोरेंस, स्क्वालर और इलनेस। स्क्वालर क्या होता है? जो, अ, अनइक्वल ग्रोथ होती है सिटीज़ की गांवों की तुलना में, उससे जो भी दिक्कतें आती हैं उनको स्क्वालर बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये डेफिनेशन किसने दी है आईआर की? IR is an integral concept of social relations arising out of employer-employee interaction in modern industry, which are regulated by state in varying degrees in conjunction with organized social forces and influenced by prevailing institutions. इसी तरह के क्वेश्चन आपको वहाँ मिलेंगे, डिफिकल्ट आपको भले ही लग रहे हो लेकिन यही क्वेश्चंस मिलेंगे आपको वहाँ पे।
तो 62 का आंसर है V B Singh, option number 4। Indian की डेफिनेशन है ये, बहुत अच्छी डेफिनेशन है, इसको याद रखिए। ये सभी डेफिनेशन आपको मिल जाएंगी, पियाली घोष में नहीं है, थोड़ा सर्च करना पड़ेगा गूगल पे आपको। पियाली घोष पे ये वाली नहीं है, बाकी तो हैं। तो प्रिवेलिंग इंस्टीट्यूशंस में वेरिंग डिग्रीज में एम्प्लॉयर एम्प्लॉय का रिलेशन जो होता है वो होता है industrial relation, V B Singh. Next question है, social security is a program of protection provided by society against those contingencies of life as sickness, unemployment, old age, industrial accident. ये किसने कहा है कि सोशल सिक्योरिटी जो प्रोग्राम है वो कंटिजेंसीज यानी आकस्मिक इस तरह की घटनाएं जो आदमी हैंडल नहीं कर सकता है, जैसे लॉर्ड, जैसे, अ, अनएम्प्लॉयमेंट है, सिकनेस है, बीमारी हो गई एकदम से तो वो कैसे हैंडल करेगा, ओल्ड एज, इंडस्ट्रियल एक्सीडेंट, ये सब नहीं हैंडल कर सकता है। तो ये किसने कहा है? <clears throat> ये लॉर्ड बेवरेज के भाई हैं, मीन्स लॉर्ड बेवरेज के साथ ही इनकी चीज़ है। मॉरिस स्ट्रेक, सोशल सिक्योरिटी के लिए इन दोनों ने ही कहा है। तो पिछली बार क्योंकि लॉर्ड बेवरेज आया था तो इस बार हो सकता है मॉरिस स्ट्रेक आए, इसको ध्यान रखिए, ठीक है, Maurice Strake. Next question, who is the chief labour commissioner of India? India के चीफ लेबर कमिश्नर कौन है? Chief labour commissioner DPS Negi, option number 4। Next question, current में स्वागत है आपका, करंट बुला रही है आपको। कौन सी वो स्कीम है जो एम करती है a single non lapsable reserve fund for health expenditure through health and education cess? कौन सा इनिशिएटिव है जो एम करता है एक नॉन लैप्सेबल रिजर्व फंड बनाना है for health expenditure through health and education cess? PM Swasthya Suraksha Nidhi, PM Shram Yogi Maandhan, PM CARES या पीएम मातृ वंदना योजना? एसएसएन, एसवाईएम, केयर्स या एमवीवाई? क्या आंसर है? स्वास्थ्य सुरक्षा निधि, ठीक है, स्वास्थ्य सुरक्षा निधि में सेस लेंगे और सेस से बनाएंगे इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन है ATL app development module for school children across the country कौन से इंस्टीट्यूशन ने लॉन्च किया है? 66, 66।
ये भी मैंने आपको जो अभी करंट अफेयर्स की वीडियो बनाई थी उसमें मैंने आपको बताया था, अगर आपने देखी है तो बहुत आराम से सही हो जाएगा। अटल टिंकरिंग लैब्स, यहाँ पे एटीएल का मतलब क्या है? अटल टिंकरिंग लैब, बिल्कुल एटीएल जो है वो अटल मिशन जो है, अटल इनोवेशन मिशन, वो है ही नीति आयोग का। तो यहाँ पे आंसर क्या होगा? नीति आयोग। मैंने इसके सारे जितने भी हैं वो आपको एक ही स्लाइड में बताए थे, तो उनको देख लीजिएगा ध्यान से। नेक्स्ट क्वेश्चन है एनबीआईओटी यानी narrow band internet of things, narrow band internet of things के हिसाब से ये स्टेटमेंट्स कंसीडर कीजिए। It is a wireless communication standard for internet of things. Internet of things के लिए एक वायरलेस कम्युनिकेशन है, या ये कोएग्जिस्ट करता है विद टू जी, थ्री जी और फोर जी मोबाइल नेटवर्क के साथ भी ये कोएग्जिस्ट करता है। क्या आंसर है 67 का? बोथ। ठीक है, ये टू जी थ्री जी के साथ भी एग्जिस्ट करता है और वायरलेस कम्युनिकेशन स्टैंडर्ड है इंटरनेट ऑफ थिंग्स का, तो बोथ इसका आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक्रिलोसॉर्ब क्या होता है? रिसेंटली, बिल्कुल रिसेंटली जो देखा गया न्यूज में, एक्रिलोसॉर्ब ये क्या है? Highly efficient super absorbent material है। First manned mission on Mars, officially registered vaccine by France, new Covid test which gives test in 15 results, sorry gives result in 15 minutes. तो ये क्या है? ये एक एब्जॉर्बेंट मटेरियल है। मैंने आपको करंट वाले सेशन में करवाया था कि एक्रिलोसॉर्ब जो है वो एक एब्जॉर्बेंट मटेरियल है जो हॉस्पिटल स्टाफ को इन्फेक्ट होने से बचाता है। ठीक है, हॉस्पिटल स्टाफ को इन्फेक्ट होने से बचाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, international version of which government application has been launched by union IT minister. कौन सी एप्लीकेशन का इंटरनेशनल वर्जन लॉन्च किया गया है?
इंटरनेशनल वर्जन, ये क्वेश्चन पहले भी कई बार आ चुका है। उमंग, उमंग का इंटरनेशनल लॉन्च किया गया है, ठीक है, उमंग का इंटरनेशनल वर्जन लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गांधी पीस प्राइज 2020 किसे दिया गया? गांधी पीस प्राइज 2020 के रेसिपिएंट कौन हैं? गांधी पीस प्राइज 2020 शेख मुजीबुर रहमान, बांग्लादेश के राष्ट्रपिता, ठीक है, शेख मुजीबुर रहमान जिनकी बेटी अभी वहाँ पे प्राइम मिनिस्टर हैं, तो शेख मुजीबुर रहमान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयम मोबाइल ऐप किससे रिलेटेड है? संयम, संयम मोबाइल ऐप किससे रिलेटेड है? Online education, providing all Covid relief related, government schemes at a single platform, tracking activities of home quarantine patients या a platform to clear misconceptions related to COVID nineteen. तो संयम किससे रिलेटेड है? ये भी मैंने करंट में पढ़ाया आपको, उसके बाद गलत कर रहे हैं मतलब फॉलो नहीं कर रहे हैं आप सीरीज़ को, फॉलो कर लीजिए All Important Current Affairs को। क्या आंसर है यहाँ पे? होम क्वारंटाइन पेशेंट्स को ट्रैक करने के लिए बनाया गया है ये, ठीक है, होम क्वारंटाइन पेशेंट्स को ट्रैक करने के लिए बनाया गया है कि वो वास्तव में घर में है या नहीं। बिल्कुल सही मनीष मुस्कान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आत्मनिर्भर भारत रोजगार योजना के बारे में क्या सही नहीं है? करंट सीरीज फॉलो कर लीजिए राखी और उसको अच्छे से नोट्स बना के कवर कीजिए। करंट याद होने का रीज़न यही है कि आप सिर्फ पढ़ते हैं किसी वीडियो से और फिर भूल जाते हैं उसको। जब तक आप नोट्स नहीं बनाएंगे, जब तक आप खुद से याद नहीं करेंगे, तब तक वो याद नहीं होंगे। तो खुद से नोट्स बना के याद कीजिए। 72 क्वेश्चन, आत्मनिर्भर भारत योज-, रोजगार योजना के बारे में क्या सही नहीं है?
ऑप्शन नंबर थ्री, बाकी दोनों सही हैं। अगर हज़ार के अंदर है तो एम्प्लॉय एम्प्लॉयर दोनों का देगी सरकार, अगर हज़ार से ऊपर है तो ओनली एम्प्लॉय का देगी। और थर्ड है any employee drawing monthly salary less than fifteen thousand who was working in any establishment registered with EPFO, यहाँ पे आना चाहिए नॉट रजिस्टर्ड विद EPFO, ठीक है, EPFO में नहीं होना चाहिए वो पहले से, तब इसमें आएगा। तो यहाँ पे आंसर है ऑप्शन नंबर थ्री। नेक्स्ट क्वेश्चन स्वाति, वो पांच वीडियो हैं लेकिन और भी वीडियो आएंगे वहाँ पे, सेवेंटी एट्टी परसेंट कवर है और जो बीस परसेंट बचा हुआ है वो अभी और भी वीडियो आएंगे। तो उस सीरीज़ को अगर आप फॉलो कर लेंगे तो पूरे करंट अफेयर्स हो जाएंगे आपके। करंट आपको पढ़ने हैं जनवरी दो हज़ार बीस से लेके अप्रैल दो हज़ार इक्कीस तक। Weekly Targets में मैंने मई तक करवाया है, पर अगर आपको, अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो जनवरी से अप्रैल तक के कर लीजिए, वो सफिशिएंट है। हेलो आर्या, तो करंट अफेयर्स की सीरीज फॉलो कर लीजिए और जनवरी से लेके अप्रैल तक के करने हैं आपको। तो कौन सा वो पोर्टल है जो ministry of labour and employment के द्वारा है और service related to common man at an affordable cost, provide all the services at affordable cost at a single place? E Kranti, e Kranti option number three, e Kranti, ये भी इंपॉर्टेंट पोर्टल है। मिनिस्ट्री ऑफ लेबर की जो वेबसाइट है उसको विजिट किया कीजिए, उस पर जो भी मिले उस पर ध्यान दीजिए, वहाँ से भी क्वेश्चन बनते हैं, पिछली बार भी कई क्वेश्चन वहाँ से बने हैं, ठीक है। तो ये ई क्रांति वहीं से बनाया हुआ क्वेश्चन है, इसको ध्यान रखें। ई क्रांति बिल्कुल अप्रैल दो हज़ार इक्कीस तक करना है आपको, नौ मई का जो पेपर था उसके हिसाब से, ठीक है। तो ई क्रांति सही है Manish Muskan. Next question, which of the following portal is launched by ministry of power? इनमें से कौन सा पोर्टल जो है मिनिस्ट्री ऑफ पावर के द्वारा लॉन्च है? जो भी चीज आएगी उसका करंट में लिंक जरूर होगा, तभी वो चीज आई है, ये ध्यान रखिए। तो मिनिस्ट्री ऑफ पावर के द्वारा कौन सा लॉन्च किया गया है? Saathi portal, option number two, Saathi portal, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following ministry is associated with post matric scholarship to students belonging to schedule caste?
सोशल सॉरी शेड्यूल कास्ट के एस्पिरेंट्स के लिए, स्टूडेंट्स के लिए पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप कौन सी मिनिस्ट्री दे रही है? माइनॉरिटी अफेयर्स, एचआरडी या सोशल जस्टिस एंड एम्पावरमेंट या फिर साइंस एंड टेक? बिल्कुल सही, मनीष, केशव, राजेश, सपना, मयंक, साक्षी, हर्ष, श्रुति, रोमी, सौरव, सागर, गोल्डी, सागर, अमित, आर्यन, सभी का सही है। Option number three, ministry of social justice and empowerment दे रही है इसको। Next question, cash discount received from supplier, cash discount received from supplier ये कहाँ डेबिट किया जाता है? अकाउंट आते ही फिर सारे ऑप्शन देने लग गए आप लोग। Cash discount received from supplier कहाँ डेबिट किया जाता है? सप्लायर्स अकाउंट, सप्लायर के अकाउंट में किया जाता है। ठीक है, ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल सही, स्वाति, श्रुति, संग्राम, गोल्डी, सागर, तो ऑप्शन नंबर फोर वहां पे आंसर था। Next question, when the debit balance is equal to credit balance, इसका मतलब क्या है? ट्रायल बैलेंस में अगर मैच कर गया credit is equals to debit, तो इसका मतलब क्या होगा? नहीं, कैश में नहीं दिखाते, सप्लायर दे रहा है ना, सप्लायर के अकाउंट में दिखाते हैं कि वहीं से हमें इतना कम मिला है। तो ट्रायल बैलेंस का मतलब क्या होगा? Only mathematically correct, option number two. Debit balance equal to credit balance का मतलब है ओनली मैथमेटिकली करेक्ट है, बाकी ये सब नहीं है कि भाई मेरा सब काम हो गया, कोई दिक्कत ही नहीं है, इस तरह से नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, छोड़िए आप जो भी गिरा वो वाली दो दूसरी वाली। रिजर्व्स जो हैं वो किससे क्रिएट किए जाते हैं?
उसके पास जाना पड़ेगा। हेलो प्रसेनजीत, तो वहाँ पे सिर्फ मैथमेटिकली करेक्ट इतना ही पता लगता है स्वाति। तो क्या आंसर है इसका? ऑल अबोव। रिजर्व्स जो हैं वो किसी से भी बनाए जा सकते हैं, ऑल, ठीक है, रिजर्व्स किसी से भी बनाए जा सकते हैं, ऑप्शन नंबर 4। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, depreciation is calculated from the date of. Reserves वाला चैप्टर पढ़ लेना आप। रिजर्व्स किसी से भी बनाए जा सकते हैं, बाद में भी निकाले जा सकते हैं, पहले भी निकाले जा सकते हैं। डेप्रिसिएशन कब से कैलकुलेट किया जाता है? Starting of commercial use of asset, option number 3। Commercial use जब उसका स्टार्ट हो जाता है तब से, ठीक है, स्टार्ट टू यूज, परचेज से नहीं, यूज से, ठीक है। Next question, expenditure done on purchase of second hand asset. कोई बात नहीं मनीष, अगर खराब है तो हो जाएगी ठीक अकाउंटिंग। अकाउंटिंग की सीरीज फॉलो कर लीजिए, General Accounting Principles की जो वेबसाइट है उसमें, सॉरी Playlists है उसमें मिल जाएगा आपको। बिल्कुल वन लाइनर भी कंफ्यूज कर देते हैं, ध्यान दीजिए। सब कुछ कराया हुआ है, पूरी अकाउंटिंग कराई हुई है, ट्वेल्थ क्लास भी ख़त्म होने वाली है। तो सेकेंड हैंड असेट भी हम खरीदेंगे तो एक्सपेंडिचर कहाँ जाएगा? Capital expenditure, option number 2। Capital expenditure option number 2। Next question, deferred revenue expenditure is a type of.
अकाउंट्स के क्वेश्चन इसी तरह के रहेंगे मोर और लेस, थोड़े सी वो तो लैंग्वेज तो UPSC अपने आप बढ़ा लेगी, UPSC में तो कोई दिक्कत ही नहीं है, वो अपने आप बढ़ा लेगी। तो डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर जो है वो किस टाइप क्या है, वो कैपिटल एक्सपेंडिचर है, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है, ये एक्सपेंडिचर नहीं है, असेट है। तो डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर को कंसीडर किया जाता है एज एन असेट, और कौन सी असेट? नॉन करंट असेट। अभी हमने पढ़ा था कि डेफर्ड रेवेन्यू जो एक्सपेंडिचर है वो हमेशा नॉन करंट असेट में काउंट किए जाते हैं क्योंकि वो बहुत लंबे आपके काम करेंगे, ठीक है। तो ये एक्सपेंडिचर नहीं है, असेट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, bill of exchange is a conditional order to pay the bill. Bill of exchange जो है वो एक कंडीशनल ऑर्डर है टू पे द बिल, बिल्कुल फिक्शियस असेट में आता है। तो ये एक एक्सपेंडिचर नहीं है, असेट है। तो ध्यान दीजिए, अकाउंटिंग बहुत छोटी छोटी चीज़ों में गलतियां करवा देगी आपसे। तो बिल ऑफ एक्सचेंज कब दिया जाता है? ऑन ड्यू डेट, ठीक है, option number 3, on due date. Next question, when a new partner does not bring his share of goodwill, the amount is debited to. जब कोई पार्टनर कैश में गुडविल नहीं लाता है तो कौन सा अकाउंट जो है वो डेबिट किया जाता है? ये सही है अरुणिमा, सागर, मनीष, प्रसेनजीत, राजेश, हर्ष, नहीं हर्ष का गलत है, राजेश का गलत है, बाकी विकास का सही है, श्रुति का सही है, मयंक, स्वाति सही है। तो क्या आंसर है? Current account of new partner, इससे डेबिट किया जाता है। वो लाया नहीं है कैश तो उसके अकाउंट से डेबिट करना पड़ेगा, दूसरे कैसे क्यों करेंगे, ठीक है। Current account of new partner. Next question, income and expenditure old partner से क्यों करेंगे? वो नहीं लाया है तो उसी के अकाउंट से डेबिट किया जाएगा, करंट अकाउंट उसी के से डेबिट किया जाएगा। Income and expenditure account for a not for profit organisation records transaction of. Income and expenditure account में कौन से ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड किए जाते हैं?
रेवेन्यू नेचर ओनली, बिल्कुल सही, revenue nature only, option number 1। Next question, in the absence of partnership deed the following rule will apply. In the absence of partnership deed क्या होगा अगर पार्टनरशिप डीड नहीं है? पार्टनरशिप डीड नहीं है तो ऑप्शन नंबर 1 होगा no interest on capital, capital पे कोई इंटरेस्ट नहीं मिलेगा। प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो इक्वल रहता है, profit based salary to working partner ये भी नहीं होगा, 9% per annum interest on drawings ये भी नहीं होगा, ठीक है, नो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल ये होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, at a time of dissolution of firm loan of partners कब पे किए जाते हैं? बिल्कुल सही श्रुति, 6% पे लोन और प्रॉफिट इक्वली मिलेगा, फर्स्ट ऑप्शन होगा यहाँ पे। तो लोन कब पे किए जाते हैं? After making the payment of loans given by third party, after making the payment of balance of capital accounts of partners, after making the payments of दोनों ए एंड बी या before the payment of loan by third party. तो क्या आंसर होगा यहाँ पे? डिसोल्यूशन ऑफ फर्म पढ़ के आ रहे हैं हम, ऑप्शन नंबर 1, थर्ड पार्टी के लोन के बाद में पार्टनर के लोन दिए जाते हैं, उसके बाद पार्टनर की कैपिटल। सबसे पहले थर्ड पार्टी के लोन, फिर पार्टनर के लोन, फिर पार्टनर की कैपिटल, ठीक है। तो कंसाइनर क्या भेजता है? Consignor sends along with the consigned goods to the consignee. बिल्कुल सही मनीष, साक्षी, प्रसन्नजीत, विकास, श्रुति, सभी का सही है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, कंसाइनर क्या भेजता है कंसाइंड गुड्स के साथ में? अकाउंट सेल्स भेजता है, प्रोफॉर्मा इनवॉइस भेजता है, या फिर बोथ, या फिर कोई नहीं। तो बिल्कुल सही है सभी का, ये प्रोफॉर्मा इनवॉइस भेजता है, ऑप्शन नंबर 2। नेक्स्ट क्वेश्चन है, partners to joint ventures, joint ventures पे जो पार्टनर्स होते हैं वो क्या कहलाते हैं?
तो जॉइंट वेंचर्स पार्टनर्स जो होते हैं वो क्या कहलाते हैं? Bailor and bailee, partner, co venturer या प्रिंसिपल एंड एजेंट। बिल्कुल सही, को वेंचरर, इसमें कोई डाउट नहीं है। क्या कहलाते हैं वो? Co venturer. Next question, which one is a kind of fixed exchange rate? इनमें से कौन सा जो है वो एक फिक्स्ड एक्सचेंज रेट के टाइप का है? गोल्ड स्टैंडर्ड सिस्टम या Bretton Woods system? Gold standard या ब्रेटन वुड्स, दोनों ही हैं। Option number three, golden standard, gold standard और ब्रेटन वुड्स दोनों ही हैं। क्या आंसर है? Both. Next question, the coalition years is written by. The coalition years ये किसके द्वारा लिखी गई है? अमर्त्य सेन, नंदन नीलेकनी, रघुराम राजन या Pranab Mukherjee. The coalition years, Bharat Ratna जो लोग जीते हुए हैं उनकी बुक्स आने की संभावना रहती है करंट में, तो जो लोग भारत रत्न जीते हुए हैं उनका आपकी उनकी बुक्स याद करके जाइएगा। तो ये किसका है? प्रणब मुखर्जी, ऑप्शन नंबर फोर, बिल्कुल प्रणब दा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which mode of nutrition an organism derives its food from the body of another living organism without killing it? तो कौन सा वो तरीका है जिसमें लिविंग ऑर्गेनिज्म को मारे बिना पोषण प्राप्त कर लिया जाता है? मनीष का सही है, रोमी, हर्ष, स्वाति, धर्मेंद्र, श्रुति। तो क्या आंसर है? पैरासिटिक, परजीवी। ठीक है, तो परजीवी या पैरासिटिक में ऐसा होता है कि बिना उसको मारे ये पोषण ले लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, name of the substance whose buildup in the muscles during vigorous physical exercise may cause cramps. बहुत जोश में आप फिजिकल एक्सरसाइज कर रहे हो, राखी जी ऐसा कुछ नहीं है, English में सिंपल है, आप पढ़ के देखिए। क्रैम्प हो जाएगा, नहीं मारेगा थोड़ी पैरासिटिक में, परजीवी अंदर पलते रहते हैं, चलते रहते हैं। तो क्या होगा, लैक्टिक एसिड बन जाता है, lactic acid plus energy. Okay Keshav मैं चेक कर लूँगा, आप बोल रहे हैं तो वैसे पैरासिटिक ही है, फिर भी मैं कमेंट बॉक्स में लिख दूंगा अगर दिक्कत रहती है, ठीक है। तो लैक्टिक एसिड प्लस एनर्जी की वजह से क्रैम्प हो सकता है। ओके रिव्यू कर लेंगे। ओके प्रसेनजीत, आपको मैंने टेलीग्राम पे ही मैसेज किया है, आप देखिएगा। ओके 93 देखिए, जो छोटे छोटे पोर्स होते हैं जो रेस्पिरेटरी में होते हैं उनको क्या बोलते हैं? Stomata, option number 4, stomata option number 4। Next question, sodium carbonate. Sodium carbonate एक बेसिक सॉल्ट है क्योंकि ये सॉल्ट है strong acid strong base, weak acid weak base या स्ट्रॉन्ग एसिड वीक बेस या फिर वीक एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस, किसका कॉम्बिनेशन है sodium carbonate? Weak acid strong base, option number 4, weak acid strong base. Next question, एक एलिमेंट एक्स जो है वो सॉफ्ट है और चाकू से काटा जा सकता है, हवा में वो बहुत रिएक्टिव है और हवा में खुला नहीं छोड़ा जा सकता क्योंकि वो एकदम से रिएक्शन कर लेता है। तो आपको बताना है कि वो कौन सा है, सभी को पता होगा ये तो, सोडियम, ठीक है, सभी को पता होगा। जादू भी दिखाते हैं जो छोटे मोटे जादूगर आते हैं, बाहर निकालेंगे एकदम आग लग जाएगी बिल्कुल, तो जादू भी दिखाया जाता है इससे, केरोसिन में इसलिए इसको रखना पड़ता है, ठीक है, सोडियम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, two devices are connected between two points A and B, बिल्कुल सही, इसको रखना पड़ता है केरोसिन में। तो two devices are connected between A और बी में सीरीज में कनेक्टेड हैं, तो कौन सी फिजिकल क्वांटिटी सेम रहेगी?
सीरीज में क्या सेम रहेगा? सीरीज में सेम रहेगा करंट और पैरेलल में रहता है वोल्टेज, ठीक है। तो यहाँ पे क्या रहेगा? Current. Next question, which of the following is not correct about the magnetic field? कौन सा मैग्नेटिक फील्ड के बारे में करेक्ट नहीं है? Magnetic field lines from a continuous closed curve, एक कंटिन्यूस क्लोज्ड कर्व बनाती हैं। Magnetic field lines don't intersect each other, एक दूसरे को नहीं काटती हैं। Direction of tangent at any point on the magnetic field line curve gives the direction of magnetic field. जो किसी भी पॉइंट पे टेंजेंट होता है वो डायरेक्शन को बताता है। Outside the magnet magnetic field lines go from south to north pole of the magnet. तो क्या गलत है? Option 4, south to north नहीं जाती हैं, नॉर्थ टू साउथ जाती हैं आउटसाइड में, ठीक है, option number 4। Next question, fossil fuels क्या हैं? जीवाश्म ईंधन क्या है? नॉन रिन्यूएबल सोर्स हैं, रिन्यूएबल सोर्स हैं, दोनों हैं या कोई नहीं है? तो फॉसिल फ्यूल्स क्या हैं? फॉसिल फ्यूल्स नॉन रिन्यूएबल, क्योंकि बहुत सालों के बाद ये बनते हैं, जानवर मर के अंदर बहुत साल लगते हैं इनको बनने में, तो नॉन रिन्यूएबल है ये, ठीक है। नेक्स्ट है द डिफी the defect of vision in which the person is able to see distant objects, बिल्कुल मिलियंस ऑफ ईयर्स लगते हैं, इसलिए ये नॉन रिन्यूएबल में काउंट होते हैं। The defect of vision in which the person is able to see distant object distinctly but can not see nearby object clearly, nearby object clearly नहीं दिखता है। Long sightedness, far sightedness, hypermetropia या ऑल अबव। तो 99 क्वेश्चन में जो नाम लिखे हुए हैं वो सारे एक ही चीज़ के नाम लिखे हुए हैं। Long sightedness, far sightedness, hypermetropia, ये तीनों एक ही चीज़ है और आंसर है ऑल। आंसर है ऑल क्योंकि ये सब एक ही नाम है। Next question, which of the following is not a vertical transmitted disease? कौन सी एक वर्टिकली ट्रांसमिटेड डिजीज नहीं है? अब वर्टिकली ट्रांसमिटेड क्या होता है ये मैं आपको नहीं बताऊंगा, क्योंकि यही बता दूंगा तो फिर आंसर आ जाएगा। बिल्कुल, तो कौन सी जो है वो वर्टिकल ट्रांसमिटेड डिजीज नहीं है? बिल्कुल सही, देखिए हर्ष ने लिख दिया है वर्टिकल ट्रांसमिशन का मतलब मदर से चाइल्ड में उसके होने वाले बच्चे को हो सकता है। तो एच आई वी एड्स भी है, रोबेला भी है और जीका भी है। कौन नहीं होता है? मलेरिया। मलेरिया हॉरिजॉन्टल है, माँ से बच्चे में नहीं होगा। तो ये तीनों वायरस एच आई वी, rubella, Zika हो सकते हैं। कोविड का भी सुनने में आ रहा है कि वो भी हो सकता है। तो ये वायरस ज़्यादातर वर्टिकल ही होते हैं। Next question, a light sensitive device that converts drawing printed text और other images into a digital form. कौन एक डिजिटल फॉर्म में बदल देता है? ऑप्शन वन स्कैनर। ठीक है, next question, which of the following is not an output device? एक आउटपुट डिवाइस नहीं है। आउटपुट डिवाइस नहीं है तो क्या आंसर है? माउस। माउस एक इनपुट डिवाइस है तो आउटपुट डिवाइस नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कंप्यूटर सिस्टम का कंपोनेंट नहीं है। कौन सा कंप्यूटर सिस्टम का कंपोनेंट नहीं है? कंप्यूटर सिस्टम का कंपोनेंट नहीं है। पेन ड्राइव, बिल्कुल पेन ड्राइव का कोई लेना देना नहीं है। Next question, which of the following is a H T T P web server? कौन सा एक H T T P web server है? लुसेरा, फेडोरा, पर्ल या Apache? H T T P web server. Memory तो पार्ट है, क्यों नहीं है पार्ट? ए एल यू, रैम ये सब होता है ना उसमें।
कंप्यूटर सिस्टम में ही तो आता है ये सब। तो क्या आंसर है इसका? Apache, option number four. H T T P web server कौन है? Apache. Next question, which of the following is an application software? कौन सा एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है? लाइनक्स, यूनिक्स, एक्सेल या विंडोज? तो सब कुछ ह्यूमंस नहीं बनाया है। तो एक्सेल एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, बाकी तीनों क्या हैं? सिस्टम सॉफ्टवेयर हैं, लाइनक्स, यूनिक्स और विंडोज़। ठीक है, एक्सेल एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। नेक्स्ट क्वेश्चन मैथ्स आ गई है, कॉपी पेन लेके बैठ जाइए और जल्दी जल्दी सॉल्व कीजिए। ए और बी ने 700 और 600 रुपये इन्वेस्ट किए, तीन महीने बाद ए ने अपने इन्वेस्टमेंट का दो बटा सात निकाल लिया, टू बाय सेवन, और दोबारा तीन बाय पाँच जो है वो निकाले गए अमाउंट का उसने फिर से इन्वेस्ट कर दिए। तीन महीने बाद ए का share, sorry total profit year end में हुआ 726, तो आपको इसमें ए का हिस्सा बताना है। 366, और लोग भी सॉल्व कीजिए। सही है प्रशांत, रोमी और सोनू का। ओके, अभी काफ़ी पोर्शन बचा हुआ है, 15 क्वेश्चन बचे हुए हैं। तो इसका आंसर है 366, ऑप्शन नंबर 2। नेक्स्ट क्वेश्चन, 120 रुपये पे किसी आर्टिकल को बेचने से जो प्रॉफिट होता है वो 90 रुपये में बेचने से ट्रिपल है, तो इसकी कॉस्ट प्राइस बताइए। राखी जी 107 तो आप अटेम्प्ट कर सकते हैं बिल्कुल। मॉडरेट तो आएगा ही पेपर कल्याणी जी, मॉडरेट तो रहेगा ही, डिफ़िकल्ट भी हो सकता है। वैसे मॉडरेट ही रहेगा, डिफ़िकल्ट नहीं रहता। डिफ़िकल्ट हो जाएगा तो फिर किसी से कुछ नहीं होगा वहाँ पे। तो इतना तो जगह देती ही है UPSC कि आप कुछ वहाँ कर पाएँ। तो ये क्वेश्चन बहुत ही सिंपल है, 75 इसका आंसर है। कैसे आप इसको देख सकते हैं, डिफरेंस आप देख लीजिए, जिसका डिफरेंस 3 गुना होगा उसका प्रॉफिट भी 3 गुना होगा। तो 75 से 90 के डिफरेंस का ट्रिपल डिफरेंस है 120 से, इसलिए आंसर क्या होगा?
75। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टू बाय थ्री पार्ट जो है वो चार दिन में करता है ए और बी करता है थ्री बाय फाइव पार्ट छः दिन में। अगर वो एक एक साथ काम करते हैं, they will complete it in how many days, कितने दिन में वो इसको कंप्लीट करेंगे? 3.75, बिल्कुल सही, 3.75, 3 3 बाय 4, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ए ने 25% डिस्काउंट पे मार्क्ड प्राइस से एक घड़ी खरीदी और इसको 40% प्रॉफिट पर बेचा। अभी 40% प्रॉफिट किसका होगा? ए का, यानी उसकी कॉस्ट प्राइस से होगा। और इस बार उसको 40 रुपये ज़्यादा मिले जो उसका पहले का मार्क्ड प्राइस था उससे। तो आपको बताना है कि ए ने कितने रुपए में खरीदी थी, ए ने कितने रुपए में खरीदी थी? 600 रुपये आएगा, 600 रुपये। ए की कॉस्ट प्राइस बतानी है आपको, ए का मार्क्ड प्राइस नहीं बताना है। ए ने खरीदा था 600 में, कॉस्ट प्राइस ऑफ ए बताना है, तो उसने 25% डिस्काउंट भी लिया था ना, तो आंसर आएगा 600, option number 2। Next question, number of zeros in multiplication of 2 4 6 8 98 100। 2 से लेके 100 तक इवन नंबर्स के मल्टीप्लिकेशन में कितने ज़ीरो होंगे? यहाँ पे आंसर होगा 12। <clears throat> आंसर होगा 12, ऑप्शन नंबर 2। टोटल 11 जीरोज होते हैं और एक ज़ीरो और बनेगा, ठीक है। तो आंसर क्या होगा? 12।
सॉल्यूशन मैं आपको दे दूंगा सबके, कल के भी पांच क्वेश्चन बाकी हैं, तो पांच क्वेश्चन कल के और दस क्वेश्चन आज के, पंद्रह के सॉल्यूशन मैं आपको दे दूंगा मैथ्स के, ठीक है। आंसर होगा बारह, ग्यारह जीरोज होते हैं और एक जीरो और बनेगा, तो क्या आंसर होगा एक सौ ग्यारह एक सौ बारह का? ए, ओनली वन फॉलोज, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिल्कुल वन ओनली होगा वहां पे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, some harmoniums are instrument, some instrument are flute, some flute are instrument, some harmoniums are flute. इसका भी क्या होगा? Only one follows, option number one. Next question, एक पंप जो है वो आठ घंटे में भर सकता है और दूसरा पंप दस घंटे में। अगर दोनों चार घंटे के लिए खोले जाते हैं तो कितना पार्ट टैंक का भर जाएगा? कितना पार्ट भर जाएगा? बिल्कुल सही, नौ बटा दस आप लोगों ने सॉल्व कर लिया होगा। इसका फॉर्मूला होता है सीधे A B upon A plus B, तो एट्टी अपॉन एटीन से हो जाएगा, नाइन बाय टेन भरेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक क्रिकेट प्लेयर जो है वो कुछ एवरेज रन बनाए थे उसने उन्नीस पारियों तक, और बीसवीं पारी में वो हंड्रेड मार देता है और उसका एवरेज जो है वो चार रन से बढ़ जाता है। आपको उसका प्रीवियस एवरेज बताना है। <clears throat> ट्वेंटियथ पारी में हंड्रेड मारने से चार रन उसका एवरेज बढ़ जाता है। आपको पुराना एवरेज बताना है, यानी उन्नीस पारी तक जो उसका एवरेज था वो आपको बताना है। क्या आंसर होगा? Twenty, option number one. Twenty four तो उसका नया एवरेज है, पुराना आपसे पूछा है, ट्वेंटी होगा आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुत सिंपल है राखी जी, आप इसको बांट दीजिए। जो जैसे इसमें हंड्रेड मारने पे चार एवरेज बढ़ा तो चार को आप ट्वेंटी में मल्टीप्लाई करके बांट दीजिए। बीस इनिंग्स है ना, तो बीस इंटू चार अस्सी, अस्सी को हंड्रेड में से माइनस करेंगे, ये आ गया ट्वेंटी पुराना एवरेज और नया एवरेज तो इसमें फोर ऐड कर देंगे, ट्वेंटी फोर नया एवरेज, इस तरीके से होता है। तो दो ट्रेन्स जो हैं वो रन कर रही हैं एक दूसरे की ओर, ए और बी स्टेशन से चालीस और साठ किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से। जब वो मिलती हैं तो दूसरी दूसरी ट्रेन ने नब्बे किलोमीटर डिस्टेंस ज़्यादा कवर करी है। तो ए और बी के बीच में डिस्टेंस बताइए। साढ़े चार सौ किलोमीटर, बिल्कुल सही, साढ़े चार सौ kilometre, option number three. Next question है, एक जीप जो है कार को चेज कर रही है जो उससे पाँच किलोमीटर आगे है, उनकी स्पीड है नाइन्टी और सेवेंटी फाइव, जीप कितने टाइम में कार को पकड़ लेगी? बीस मिनट में पकड़ लेगी, बीस मिनट में, क्योंकि पंद्रह किलोमीटर कवर करते हैं एक घंटे में, तो बीस मिनट में पाँच किलोमीटर कवर हो जाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, इनर और आउटर पैरामीटर, एक सर्कुलर पाथ के आउटर और इनर पैरामीटर का जो रेशो है वो ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी टू है, तेईस बाईस का रेशो है आउटर इनर पैरामीटर का। चौड़ाई जो है वो पाँच मीटर है, तो डायमीटर क्या होगा इनर सर्कल का? पहले से सॉल्व किया होगा आप लोगों ने, क्या आंसर होगा इसका? टू ट्वेंटी मीटर डायमीटर पूछा है इनर सर्कल का, क्या आएगा? Two twenty metre, option number three. Radius निकाल दी होगी जिसने वन टेन आंसर दिया है, तो आंसर क्या होगा? Two twenty. Next question, a cone, a semisphere and a cylinder have same base and same height.
बिल्कुल आंसर की की पीडीएफ भी आएगी, कल की भी आंसर की अभी नहीं दी है मैंने, तो वीकली की आंसर की और फुल लेंथ की आंसर की और दोनों का मैथ सॉल्यूशन, ये सारी चीज़ें आएंगी टेलीग्राम ग्रुप पे। क्या आंसर है 118 का? तो 1 2 3, इसमें अगर आपने सिलेंडर बीच में लिया होगा तो 1 3 2 आ जाएगा, और अगर सेमी स्फीयर बीच में मैंने अभी किया है तो 1 2 3 आ जाएगा, ठीक है। सिलेंडर आप लोगों ने किया होगा बीच में तो आपका सही है 1 3 2, और अगर सेमी स्फीयर बीच में है तो 1 2 3, ठीक है। तो मैंने अभी, अ, सेमी स्फीयर बीच में किया हुआ है तो 1 2 3 आ जाएगा, ठीक है। नमस्ते शिवानी। तो सेमी स्फीयर बीच में है तो 1 2 3 और सिलेंडर बीच में है तो 1 3 2, ठीक है। Next question, in how many ways word rumour can be arranged. Word rumour को कितने तरीके से एंगेज किया जा सकता है, मतलब अरेंज किया जा सकता है? क्या आंसर है 119 का? 180। इसमें आर और you common है तो factorial 6 upon factorial 2 factorial 2। श्रुति मैं बता रहा हूँ ना, जो जितने वर्ड्स कॉमन होते हैं उनका नीचे भी आ जाता है, तो फैक्टोरियल 6 क्योंकि 6 वर्ड्स हैं अपॉन फैक्टोरियल 2 फैक्टोरियल 2। ओके, क्या आंसर है इसका? 180। Next question, last question, even number अगर हमें मिलता है रैंडम थ्रो ऑफ डाइस में तो प्रोबेबिलिटी क्या है डिजिट मोर देन 2 रहने की? डिजिट मोर देन 2 रहने की प्रायोरिटी क्या है अगर इवन नंबर मिलता है through a random throw of dice? Two by three simple है, अगर इवन नंबर है तो 2 4 6 3 ही टोटल कंडीशन है और उनमें से फेवरेबल कितनी है 4 और 6 2, तो टू बाय थ्री आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 2। तो ये टेस्ट था आप लोगों का Full Length TEST 15। जो भी आपके मार्क्स रहे हों वो बता दीजिएगा कमेंट बॉक्स में, और जो भी एक्सपीरियंस हो वही बता दीजिएगा। Welcome राखी जी, वेलकम।
ओके, बिल्कुल वर्क तो करना ही है। ओके, वेलकम वेलकम। नहीं टू बाय सिक्स नहीं, टू बाय थ्री होगा। वेलकम राजेश। तो चलिए कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा आप जो भी मार्क्स आए आपके, ठीक है। Welcome Sakshi, thank you learning aspirant. Okay, जय हिंद प्रशांत। मैथ्स को प्रैक्टिस कीजिए जितना कर सकते हैं। Welcome Aryan, welcome Harsh, okay Shivani, welcome, welcome Shruti, Swati. चलिए फिर मिलते हैं शाम को Strategy एंड Motivation के साथ। Good bye all of you, thank you, welcome welcome, जय हिंद। लाइक और शेयर कीजिएगा सेशन को। चलिए गुड बाय, जय हिंद, वेलकम हर्ष।